वे तुम पर क्यों हंस रहे थे को इंग्लिश में क्या कहते हैं, ये आज के इस वीडियो में हम इस वाक्य का englishtranslation सीखेंगे। इसकी इंग्लिश होती है Why were they laughing at you. वे तुम पर क्यों हंस रहे थे। Why were they laughing at you. तो चलिए सीखते हैं कि ये किस नियम पर इंग्लिश में ट्रांसलेट हुआ है और ऐसे सेम सेंटेंसेस को हम इंग्लिश में कैसे ट्रांसलेट करेंगे। तो देखिए, जिस भी हिंदी वाक्य के अंत में रहे थे रहता है वो pastcontinuoustense का सेंटेंस होता है। pastcontinuoustense के इंट्रोगेटिव सेंटेंस को इंग्लिश में ट्रांसलेट करने का नियम है, पहले डब्ल्यू एच लिखते हैं। डब्ल्यू एच का मतलब है पहले क्योंकि इंग्लिश यानी वाई, उसके बाद वाज या वर लिखना है तो यहाँ पे वर रहेगा, उसके बाद सब्जेक्ट लिखना है, सब्जेक्ट है वे और वे को इंग्लिश में दे कहते हैं। उसके बाद नॉट का कोई काम नहीं है। उसके बाद वर्ब के साथ आई एन जी, वर्ब है हंसना यानी लॉफिंग। उसके बाद सेंटेंस में है कि तुम पर हंस रहे थे इसलिए एट यू। दोस्तों, आप सिर्फ एक मिनट में किसी भी हिंदी वाक्य का englishtranslation और उसे इंग्लिश में ट्रांसलेट करने का नियम सीखते रहने के लिए चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।